नमस्कार आप सभी को, मैं आदर्श कुमावत आप सभी का RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत वेलकम करता हूं। तो आइए दोस्तों, आज की क्लास भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। हमेशा की तरह आज भी आपके लिए नौ बजे ये क्लास हो रही है। टॉप फिफ्टी क्वेश्चन अपन पढ़ने वाले हैं। आज बहुत सुपर फास्ट पढ़ेंगे अपन। आज बारह से तेरह मिनट में अपन इन पचास प्रश्नों को कवर करने वाले हैं। उम्मीद करूंगा इस क्लास को आप पूरा जरूर देखेंगे। अगर पीडीएफ की आवश्यकता हो, आपको नोट्स की आवश्यकता हो, तो आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, ऐप को विजिट कर सकते हैं, सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। तो दोस्तों बात आज की है कि आज के इस पेपर में आप कितने प्रश्न सही कर पाते हैं। तो शुरू करते हैं। आइए, भानगढ़, सिरावास और बिलाली कहाँ पर अवस्थित है, यानी कौन सी अरावली में ये श्रृंखलाएं स्थित है। तो याद रखें दोस्तों, उत्तरी अरावली प्रदेश में स्थित है। जैसे कि अपने झुंझुनू है, जैसे अलवर साइड में है, ठीक है। देखो, बर या फिर बार दर्रा जो है राजस्थान के कौन से जिले में? बर दर्रा जो है राजस्थान के अजमेर जिले में। दोस्तों ऑप्शन ए आप सभी का सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी तोरावाटी बेसिन में प्रवाहित होती है? तो तोरावाटी में भैया कांतली होगी क्या? आ, बिल्कुल बोले सर हाँ, राइट आंसर ऑप्शन डी को करेंगे। और कांतली नदी के किनारे ही है जो सभ्यता है गणेश्वर, ये आपको पता होना चाहिए। नदी और सहायक नदियों के बारे में आपको बताना है कि इनमें से असुमेलित कौन सा है। दोस्तों माही की जाखम सही है, काली सिंध की परवन सही है, साबरमती की माजम सही है, लेकिन गंभीरी की मेशवा नहीं है। मेशवा भी साबरमती की है जहाँ तक मुझे याद है। और बाकी यहाँ पे आपका ऑप्शन ए ही जो है इनकरेक्ट था। अगला सवाल, राजस्थान के रेतीले शुष्क मैदान तथा अर्धशुष्क संक्रमणकालीन मैदानों को कौन सी समवर्षा रेखा जो है करती है? तो दोस्तों याद रखना चार पच्चीस समवर्षा रेखा जो है अलग करती है, पच्चीस सेमी। अगला सवाल, घड़ियाल के संरक्षण के लिए राजस्थान का कौन सा अभ्यारण्य जो स्थापित किया गया? तो ये चंबल राष्ट्रीय घड़ियाल अभ्यारण्य को लॉक करेंगे, ऑप्शन डी को। अगला सवाल है, राजस्थान का सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश कौन सा है? राजस्थान का सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश कौन सा है? तो दोस्तों याद रखना आर्द्र दक्षिणी मैदानी है। और सबसे बड़े की बात करें तो शुष्क पश्चिमी भाग वाला है जो कि सबसे बड़ा है। और कुल कितने हैं? दस है। राजस्थान में सर्वप्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थापित किया गया? बीकानेर या उदयपुर, इन दोनों को तो अपन करेंगे नहीं। तो आपका राइट आंसर हो जाना चाहिए सर, कृषि विश्वविद्यालय सबसे पहले तो बीकानेर में स्थापित किया गया था। निम्न को सुमेलित करना है, परियोजना है और नहर दे रखी है, और बताइए क्या होगा राइट आंसर। इसमें अगर हम देखा देखें तो देखो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। कैसे देखो, भाखड़ा नांगल की बात करें बिष्ट दोआब है, ठीक है। और अगर हम बात करें चंबल की, तो चंबल जो है ना, चंबल से नहर निकली जो है वो है दीगोद है। और व्यास से जो नहर निकली वो व्यास सतलज है। इंदिरा गांधी से जयनारायण व्यास है। तो ये जो भी नहरें निकली है ना, ये सुमेलित आपको करनी थी, ऑप्शन डी को आपने लॉक किया। राठी प्रजाति कौन सी दो गायों की संकर प्रजाति या फिर मिश्रित प्रजाति है? तो दोस्तों याद रखना सिंधी और साहिवाल, ये सवाल कई बार एग्जाम में पूछा गया है। निम्न में से राजस्थान की पहली पवन ऊर्जा परियोजना कौन सी है? तो पहली पवन ऊर्जा अमर सागर को लॉक कर दे क्या? बिल्कुल सर, अमर सागर को करेंगे जो कि आपके जैसलमेर में स्थित है।
अगला सवाल है, श्री राम फर्टिलाइजर उद्योग अवस्थित है दोस्तों, कहाँ पे अवस्थित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कोटा में स्थित है। रूपाहली और सुनहरी स्वर्णिम चपाई राजस्थान के किस जिलों में पॉपुलर है? तो ऐसे में अगर बात करें बूंदी, पाली और सिरोही में पॉपुलर है, यानी ऑप्शन डी को लॉक कर देंगे। अगला सवाल है कि निम्न में से आपको सुमेलित करना है, खनिज पदार्थ दे रखा है और क्षेत्र दे रखा है, और राइट आंसर की उम्मीद आप सभी से करूंगा। दोस्तों देखिए, कॉपर की बात करें, कॉपर आपके खोद अरीबा में निकलता है, जामर कोटड़ा में दोस्तों रॉक फास्फेट निकलता है ना। डी में अगर आपको पता है ए आ रहा है तो फिर ऑप्शन डी को लॉक कर दो, यानी ऑप्शन चार को लॉक कर दो, सीधी सी बात है, ठीक है। ये आपका सही आंसर हो रहा है, देख लो भले कहीं और है ही नहीं, क्योंकि आपको पता है रॉक फॉस्फेट तो जामर कोटड़ा में ही होता है, ठीक है। एक में आप कंफर्म है, अगर दो में आप कंफर्म हो जाते हैं किसी ऐसे प्रश्न में तो फिर आपका हंड्रेड परसेंट सही हो ही जाता है। तो अब ऐसे में आप क्या करेंगे, देखो जिप्सम जो है, जिप्सम आपका जामसर में है, रॉक फास्फेट जो आपका राजपुरा दरीबा में है। कौन सा सुमेलित नहीं है, देखो यहाँ पे खनिज और खनन क्षेत्र दे रखा है, तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा। तांबड़ा राजमहल सरवाड़ में है, घिया पत्थर कागदर देवल जगपुरा में है, ठीक है। सिलिका सैंड यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा आपको, फायर क्ले जो है कोलायत मंगरूप और एरल में देखने को मिल जाएगा। तो ऑप्शन सी जो है गड़बड़ था भैया। अगला सवाल है कि किशनगढ़ अजमेर हवाई अड्डे का उद्घाटन कब किया गया? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो है ऑप्शन सी को लॉक कर देंगे, अक्टूबर 2017 में किया गया था, ठीक है। निम्नांकित में से कौन से जिले में 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम नगरीय जन जनसंख्या मिलती है? तो याद रखेंगे ऑप्शन सी को बांसवाड़ा में ऐसा हुआ है। अगला सवाल देखिए, कालीबाई भील मेधावी छात्रा योजना संबंधित है, किससे संबंधित है? तो दोस्तों याद रखिएगा ये आपके स्कूटी वितरण से संबंधित है। राजस्थान फाउंडेशन की स्थापना दोस्तों कब हुई थी? तो 2001 में हुई थी, ये बात आप याद रखेंगे। अगला सवाल है, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना से संबंधित दोस्तों जो है वो क्या है? और ये सवाल तो आपको पूछा ही जा सकता है। तो इसमें अनुप्रति कोचिंग योजना की बात करें तो यहाँ पे आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए कोचिंग जो कि निःशुल्क रहती है, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या पूछा जा रहा है, राजस्थान में ऑक्सीजन पार्क कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो ये भी इंपॉर्टेंट है जो कि कोटा में किया जा रहा है। अकाल के लिए प्रसिद्ध है पग पुंगल के नाम से जो राजस्थान में पॉपुलर है वो किस जिले की ओर जो है आपको इंगित करते हुए देखने को मिल जाएंगे? तो बीकानेर, बीकानेर क्षेत्र को पुंगल क्षेत्र भी कहा गया है, ये आपको पता होना चाहिए। अगला सवाल है कि उन्नीस सौ छियालीस में राजस्थान से भारत की संविधान निर्मात्री सभा में कितने सदस्य गए थे? तो ग्यारह को लॉक कर देंगे, है ना। ऑप्शन बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस मुख्यमंत्री को डीग गोलीकांड के बाद इस्तीफा देना पड़ा था और उन्होंने कब इस्तीफा दिया था? ये भी बड़ा शानदार सवाल है। शिवचरण माथुर ने दिया था तेईस फरवरी उन्नीस सौ पचासी में। ऑप्शन बी को अपन लॉक कर देंगे।
उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करता है दोस्तों? तो याद रखना ये राष्ट्रपति को देते हैं अपना त्याग पत्र। किसे देते हैं? राष्ट्रपति को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। देश में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली को प्रारंभ करने वाला राजस्थान का, राजस्थान जो है ना ये दूसरा राज्य था दोस्तों। कौन सा दूसरा? इससे पहले आंध्र प्रदेश था, ठीक है, नहीं सॉरी इसमें प्रथम होगा मेरे ख्याल से ना, फिर आंध्र प्रदेश था। तो ऑप्शन सी को अपन लॉक करेंगे क्योंकि यहाँ से बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में जो है ये कमेटी बनी थी। उन्नीस सौ उनसाठ में इनका प्रस्ताव जो है स्वीकार कर दिया गया था। राजस्थान मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा एक समिति की सिफारिश पर की जाती है जिसमें कौन शामिल नहीं होता, आ, वो समिति जो बनती है। तो इसमें अगर हम देखें तो उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश शामिल नहीं होता, बाकी मुख्यमंत्री, विपक्ष का नेता और विधानसभा अध्यक्ष। तो ये प्रशासन की बात है, आ, मतलब प्रशासन की नहीं, सॉरी, ये जो है आपके विधान सभा से संबंधित बात है, ठीक है, मंत्रिमंडल से संबंधित बात है। बात यह है जिला उपभोक्ता न्यायालय कितने रुपए तक की राशि मामले, राशि के मामले सुन सकते हैं? तो दोस्तों याद रखना 20 लाख तक की राशि के मामले सुन सकते हैं जिला उपभोक्ता न्यायालय। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल जसवंतथड़ा जो है ना ये आपके जोधपुर में स्थित है। इसके निर्माण के संदर्भ में आपसे बात करूं तो इसका निर्माण दोस्तों किसने करवाया था, क्या आप इसके बारे में मुझे बता पाएंगे? अगर आप क्लास को यहाँ तक देख पा रहे हैं तो आप प्लीज़ बताएंगे कि इसका निर्माण जो है किसने करवाया था, ठीक है। अगला सवाल है फर्स्ट को सेकंड के साथ में सुमिलित करना है, लिस्टेड हो रखा है यहाँ पे, है ना। तो देखो देखिए भैया यहाँ पे अगर हम देखें तो खजुराहो सोमेश्वर मंदिर की बात करें तो ये आपका किराड़ू में है, ठीक है, बिल्कुल। ए में एक आ रहा है, ए में एक यहाँ पे आ रहा है, तो एक को लॉक कर दो भैया, सीधी सी बात है, है ना। फिर यही होगा, है ना। हर्षित माता का मंदिर आभानेरी, जूना पत्रसर मंदिर बाड़मेर में है, पारासर मंदिर अलवर में है, पारानगर वाला श्रृंगार चंवरी मंदिर चित्तौड़ में। तो ये एज it is आपको कर लेना है। और अगला सवाल है निम्नलिखित पुरातत्व वेदों में से किसने बैराट का उत्खनन किया था? तो बैराट का उत्खनन किया था डी आर साहनी, यानी कि दयानंद, है ना, दयानंद, दयाराम साहनी, सॉरी दयानंद नाम आ रहा मुझे, दयाराम साहनी हो जाएगा। और अगला सवाल है निम्न में से कौन सा पुरातत्व स्थल राजस्थान के भरतपुर जिले में पाया जाता है? हालांकि बैराट अब किसमें है? ये कोटपुतली बहरोड में, भरतपुर में कौन सा इनमें से? तो पुरातत्व स्थल जो कि है, तो पुरातत्व स्थल भैया ये मस्जिद वगैरह है, तो ये तो पुरातत्व स्थल में आएंगे नहीं, है ना। तो फिर फिर कैसे करेंगे अपन? अहिल्याबाई का कुआं, ऑप्शन ए को लॉक कर देंगे। और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है? अगर ऐसा प्रश्न बन जाए तो चामुंडा माता का मंदिर नहीं है, सतबीस देवरी है, तुलजा भवानी है, समितेश्वर भी है।
अगला सवाल है, कर्नल जेम्स टॉड ने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा था? तो मेवाड़ का मैराथन कहा था दिवेर के युद्ध को दोस्तों। अगला सवाल देखिए क्या पूछा जा रहा है, दुर्गादास राठौड़ ने मारवाड़ के किस शासक को गद्दी पर बैठाने में सहयोग किया था? तो अजीत सिंह को किया था। और अजीत सिंह को कानों का कच्चा राजा कहा जाता है क्योंकि इन्होंने लास्ट के समय में दुर्गादास राठौड़ को देश निकाला दे दिया था। राजस्थान की किस रियासत और विशेष रूप से कौन से शासक ने ब्लू पॉटरी को संरक्षण दिया? ब्लू पॉटरी को भैया ये आपको बताना है, बताओ। देखो आप कहेंगे सर जयपुर, जयपुर में सवाई राम सिंह द्वितीय ने दिया था और सवाई राम सिंह द्वितीय ने खूब सारे काम करवाए थे, अल्बर्ट हॉल जैसे है ना का निर्माण करवाया था। हुंजा नामक घोड़ा किस राजा से संबंधित था? हुंजा घोड़ा किस राजा का था दोस्तों? तो याद रखना बूंदी के उमेद सिंह का घोड़ा जिसका नाम हुंजा था, ठीक है। अगला सवाल है कि कृषि व्र सॉरी सॉरी कवि व्रप की उपाधि किस राजा को दी गई थी? कवि व्रप की उपाधि जो है ये मुंज राजा को दी गई थी, राजा मुंज को दी गई थी। ये बात ये बातें आप ध्यान रखेंगे। गोविंदगिरी की गतिविधियों का केंद्र 1911 और 12 ईस्वी में कहाँ पे था? तो ऐसा प्रश्न आपको पूछने में कोई दिक्कत होगी नहीं, बहुत आसानी से कर लेंगे एग्जामिनर। तो दोस्तों याद रखना ऑप्शन बी को लॉक कर देंगे। अगला सवाल बेड अच्छा होगा है ना। निम्नलिखित में से कौन सीकर कृषक आंदोलन से संबंधित नहीं था? तो ऐसे में हम क्या करेंगे? तो ऐसे में हम करेंगे नैनूराम शर्मा यहाँ पे शामिल नहीं थे, नैनूराम शर्मा या फिर नैनूराम शर्मा बूंदी से संबंधित थे, कोटा से संबंधित थे। राजस्थान के निम्नलिखित प्रजामंडलों पर विचार आपको करना है, काल क्रमानुसार करना है। तो दोस्तों देखो मारवाड़ फिर मेवाड़, या फिर मेवाड़ पहले मारवाड़ पहले, क्या कौन पहले बताओ? आप कहेंगे सर पहले की बात करें तो पहले ऐसे ही होगा, पहले मारवाड़ होगा, फिर जो है मेवाड़ होगा, फिर बांसवाड़ा होगा, है ना। ऑप्शन सी को लॉक कर देंगे अपन। अगला सवाल देखिए, निम्न में से मत्स्य संघ का उपराज प्रमुख नियुक्त किया गया, किसे नियुक्त किया गया? तो तेज सिंह को नियुक्त किया गया। ऑप्शन बी आप सभी का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर देखो आ, कि देखो इसमें अपन ने क्या करा है, तेज सिंह करा, बिल्कुल। वीरांगना काली कालीबाई का संबंध रास्तापाल कांड से दोस्तों, और जहाँ पे अध्यापक को बचाने में अपनी ज़िंदगी दे दी थी उन्होंने, तो ऑप्शन बी आप सभी का लॉक हो जाएगा। रास्तापाल कांड हुआ था जो कि 1946 में, और ये कहाँ कहाँ पे हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था डूंगरपुर में। अधोलिखित में से कौन मारवाड़ के पंच पीरों में से एक नहीं है? याद रखना दोस्तों, पहले सॉरी पहले इसका अपन देख लेते हैं। रास्तापाल जो है ना ये जून में हुआ था दोस्तों, और जून उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था, ये बात आप याद रखेंगे, ठीक है। चलो इनमें से जो पंच पीर नहीं है वो तेजाजी नहीं है, बाकी सब है, अड़बू जी है, मियाँ जी है, पाबू जी है, ठीक है, हो जाएंगे ना, अब हो गए। राजस्थान का तेरह पंथी संप्रदाय निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये भैया तेरह पंथी संप्रदाय जैन धर्म से संबंधित, ऑप्शन डी को लॉक करेंगे। कौन सा कूट सुमिलित नहीं है? देखो भैया यहाँ पे अगर हम देखें तो आपका सुमेलित कौन सा नहीं है। मीराबाई का जन्म वर्ष दे रखा है जो कि अपन देखेंगे तो ये उन्नीस सौ अट्ठानवे सही है, दादू दयाल पंद्रह सौ चौवालीस सही है, संत जसनाथ जी ये सही है, संत चरण दास जी ये गलत है। तो हमने क्या देखा कि ऑप्शन डी को लॉक करेंगे अपन, है ना, डी जो है गलत आंसर हो जाएगा आपका। अगला सवाल है देखिए कि सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सुमेलित करना है। बूंदी की कजली तीज कब मनाई जाती है, और इस प्रकार से आपको बताना है और राइट आंसर आप सभी का हो जाना चाहिए। देखो बूंदी की कजली तीज तो भैया ये आपके भाद्रपद महीने में ही मनाई जाती है, ठीक है। होली, होली की बात करें फाल्गुन पूर्णिमा को मनाई जाती है। पर्युषण पर्व फाल भाद्रपद में गणगौर, तो ये ए बी सी डी होगा, ऑप्शन बी को लॉक कर देंगे अपन, है ना, ऑप्शन बी को लॉक कर देंगे। बड़ा आसान सा सवाल था ये तो। विवाह के दूसरे दिन वर पक्ष द्वारा नव दंपति के लिए आशीर्वाद समारोह और प्रतिभोज को क्या कहा जाता है? बढ़ार कहा जाता है दोस्तों। ऑप्शन बी को लॉक किया जाएगा। झीमी क्या है? पुत्र जन्म के बाद चौदहवें दिन होने वाली रस्म है, या फिर पर्युषण पर्व के दौरान तीन दिन का उपवास है, या फेरे तथा सप्तपदी के समय मामा द्वारा दी गई और वधू द्वारा पहनी गई गोटे किनारी युक्त लाल गुलाबी ओढ़नी है, या संतान प्राप्ति के बाद बेटी को विधि विधान से ससुराल विदा करना। दोस्तों ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है अगर देखा जाए तो। इसका ऐसे करते हैं अपन यहाँ पे नहीं देखेंगे, आपको इसका आंसर देना है कमेंट सेक्शन में। उम्मीद करता हूँ कि आप इसका आंसर ज़रूर देंगे। पहली बार आप चैनल पर दें तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर आप अभी अभी तक हमारे ग्रुप में ऐड नहीं है तो इस पर अगर आप अपना नाम और ज़िला लिखकर मैसेज करेंगे तो आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे, ठीक है। ऑल द बेस्ट दोस्तों, मिलते हैं अपन अगली क्लास में, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।